नमस्कार बच्चों, छठी क्लास के लिए आज हमारा नया टॉपिक है मिठाई संबंधित नाम। तो मिठाइयों के नाम आज हम करेंगे कि कौन सी मिठाई को Sanskrit भाषा में क्या कहते हैं। तो मिठाई के नाम और विद्यालय संबंधित विद्यालय संबंधित जो बातें हमारी हैं उनको Sanskrit भाषा में हम क्या क्या कहते हैं। तो पहला हमारा है इमरती। इमरती को Sanskrit भाषा में हम कहते हैं अमृति। ठीक है, इमरती जो मिठाई होती है हमारी उसको क्या कहते हैं? अमृति। बर्फ़ी को क्या कहते हैं? बर्फ़ी को हम कहते हैं हेमी। गुलाब जामुन को क्या कहते हैं? दुग्ध पुपिका। भुजिया को क्या कहते हैं? स्याव। घेवर को क्या कहते हैं? धृतपुर। रसगुल्ले को क्या कहते हैं? रसगोल। पेठे की मिठाई को कुष्मांडम। खाजा को मधुशीर्ष। मिठाई को Sanskrit भाषा में क्या कहेंगे हम? मिठानम। मावा या खोए की बर्फ़ी को क्या कहेंगे? मावा। मावा है ना हमारी, मावा खोया जिसको बोलते हैं हम, खोया खो की बर्फ़ी, उसको क्या कहते हैं? किलाट या किलाटिका। मोहन भोग तो क्या कहेंगे? मोहन भोग। पेड़ा, जो पेड़ा है उसको क्या कहेंगे? पिंड। हलवा जो हम बनाते हैं घर पर हलवा, इसको बोलते हैं लपसिका। कलाकंद, कलाकंद को क्या बोलते हैं? कलाकंद। बालूशाही को क्या बोलते हैं? मिष्टमंड। मुरुआ को क्या बोलते हैं? मिष्टपाक। गोलपाक क्या? वर्तुलम। जलेबी को कुंडलिका। लड्डू को मोदक। हलवाई को कांदविक। ये हमारे थे मिठाई संबंधित नाम। अब आगे हम करते हैं विद्यालय संबंधित बात। ये विद्यालय संबंधित बातें हैं वो कौन कौन सी होती हैं, इनको Sanskrit में क्या कहते हैं? अच्छा लेख मतलब सुंदर लिखना उसको क्या कहते हैं हम? कहते हैं हम सुलेख है। क्या कहते हैं? सुलेख है। निब, निब को क्या कहेंगे? लेखनी मुखम। निब जो पेन की जो आगे वाली जो निब होती है उसको बोलते हैं लेखनी मुखम। कक्षा का साथी, जो कक्षा में हमारा जो मित्र होता है, दोस्त होता है, उसको क्या बोलते हैं? सतीश्रिय। क्या बोलते हैं? सतीश्रिय। पन्ना, जो कॉपी किताब का जो पन्ना होता है उसको बोलते हैं पत्रम। कॉलेज, जो कॉलेज होता है, कॉलेज बोलते हैं इसको अंग्रेजी में कॉलेज, उसको बोलते हैं Sanskrit भाषा में महाविद्यालय है। पाठ्य पुस्तक, जो पाठ्य पुस्तक हमारी है उसको क्या बोलते हैं? पाठ्य पुस्तकम। चाक, क्या बोलते हैं? चाक, जो चौक बोर्ड पर लिखता है, अध्यापक लिखते हैं, उस चाक को बोलते हैं कंठिनी या फिर सुखा सुधाखंड। क्या बोलते हैं? सुधाखंड। नंबर, जो नंबर होता है आपका रोल नंबर है या फिर कोई आपके टेस्ट में नंबर आए हैं, जो नंबर होते हैं नंबर को बोलते हैं अंक।
इम्तिहान, इम्तिहान को क्या बोलते हैं? परीक्षा। पढ़ना, पढ़ना हमारे क्या होता है? पाठनम। कागज, कागज को क्या बोलते हैं? कागद। पाठशाला को क्या बोलते हैं? पाठशाला। कॉपी को क्या बोलते हैं? संचिका। पेज को क्या बोलते हैं? या पेज या सफ़ा को पृष्ठम। अध्यापक को क्या बोलते हैं? अध्यापक। पढ़ना को क्या बोलते हैं? पठनम। कलम को क्या बोलते हैं? लेखनी या फिर कलम। पट्टी को क्या बोलते हैं? पट्टिका। कलरक, जो स्कूल में जो कलरक होता है उसको बोलते हैं लिपिका या फिर या कर्णिका। पेंसिल को बोलते हैं तुलिका और छुट्टी को बोलते हैं अवकाश। तो ये हमारा टॉपिक था। दो टॉपिक करवा दी, मिठाइयों के नाम और विद्यालय संबंधित नाम। तो इनको अपनी कॉपी में अच्छी तरह उतार लेना, अच्छी प्रकार से देख देख करके, और इनको याद कर लेना। याद करने के बाद इनको दो तीन बार रिपीट करना, ताकि आपके जो किताब पढ़ेंगे हम, किताब पढ़ते समय किसी भी प्रकार की कोई भी परेशानी है वो आपके सामने न आए। और साथ साथ में अपनी किताब को पढ़ते रहना, अपनी किताब के जितने भी पाठ हैं उनको एक बार पढ़ लेंगे, फिर मैं आपको नंबर वाइज पाठ है इसी प्रकार से अच्छी प्रकार आपको समझाया भी करूँगा। तब तक के लिए धन्यवाद। आज के टॉपिक के लिए इतना ही।